उधर धर्म परिवर्तन अध्यादेश का पालन नहीं करने पर शादी को रुकवा दिया गया है। इसमें एक मुस्लिम युवक की हिंदू युवती के साथ शादी होनी थी। दोनों पक्ष में सहमति से यह शादी हो रही थी। दोनों पक्षों ने लिख कर भी दिया कि उन्हें शादी से कोई ऐतराज नहीं है। अब लेकिन शादी के लिए युवती को अपना धर्म परिवर्तन करवाना था और अब नए कानून के हिसाब से डीएम से दो महीने पहले आपको धर्म परिवर्तन करवाने की इजाजत लेनी होती है। डीएम की इजाजत के बगैर धर्म परिवर्तन करके ये शादी की तैयारी हो रही थी और इसी के चलते प्रशासन ने कार्रवाई करते हुए इस शादी को रुकवा दिया है। तो यूपी में लव जिहाद कानून का जो असर है वो अब दिखने लगा है। आपको बता दें कि अभी नया कानून जो बनाया गया उसके हिसाब से अब आपको पहले जिलाधिकारी से परमिशन लेनी आवश्यक है। अब चूंकि इस प्रकरण में भी आप देखिए दोनों पक्ष राजी हैं, लेकिन उसके बावजूद भी चूंकि कानून इस बात की इजाजत नहीं देता और अब आपको डीएम से पहले परमिशन लेनी है और चूंकि इस शादी की जो परमिशन है वो जिलाधिकारी से नहीं ली गई और इसी को आधार बनाते हुए शादी को रुकवा दिया गया। मुस्लिम युवक एक हिंदू युवती से शादी कर रहा है। शादी के दौरान अब धर्म परिवर्तन भी करवाना है युवती का और ऐसे में प्रशासन ने कानून का हवाला देते हुए इस शादी को रुकवा दिया है। प्रशासन की तरफ से कहा गया है कि पहले अनुमति ली जानी चाहिए, दो महीने पहले जब इसकी इजाजत ली जाएगी उसके बाद ही इसके आधार पर आगे शादी की इजाजत प्रशासन की तरफ से दी जा सकती है।
पर दोनों पक्ष सहमत।
बगैर धन बदले राजधानी लखनऊ के पारा इलाके में हो रही शादी को लखनऊ की पारा पुलिस ने अध्यादेश का हवाला देते हुए रुकवा दिया। आपको बता दें, लखनऊ के पारा इलाके में कल रात को एक मुस्लिम लड़के की हिंदू लड़की से शादी हो रही थी। पुलिस को इसकी जानकारी मिली, इसके बाद पुलिस ने अध्यादेश का हवाला देते हुए शादी को रुकवा दिया। वहीं परिजनों का ये कहना है कि लड़का और लड़की दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते हैं, शादी करना चाहते हैं। वहीं परिवार वाले भी शादी के लिए राजी है। वहीं उनका यह भी कहना है कि जो नया कानून बना हुआ उसका वो पालन करेंगे, कानून का पूरा सम्मान करते हैं। अगर उन्हें शादी की इजाज़त मिलेगी तभी वो शादी को कराएंगे। रवि कुमार, India News, Lucknow.